हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel Study Circle 2.0। So कैसे हैं दोस्तों आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और दोस्तों आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे अपना कंक्रीट टेक्नोलॉजी और जो रिमेनिंग पोर्शन हमारा बचा हुआ है चैप्टर एट का वो हम बहुत जल्दी कवर करने वाले हैं। तो चैप्टर एट दोस्तों हमारा चल रहा था और जो चैप्टर एट है वो है हमारा कंक्रीट ऑपरेशन, ठीक है। और इस कंक्रीट ऑपरेशन में हमारा जो आज का टॉपिक रहेगा दोस्तों वो है Compaction Of Concrete, यानी कि वेट कंक्रीट का कॉम्पैक्शन किस तरीके से किया जाएगा, ठीक है। अभी तक हमने दोस्तों इस चैप्टर के का, काफ़ी सारे जो टॉपिक है वो कवर कर लिए हैं। किस तरीके से हम एग्रीगेट को स्टोर करते हैं, कैसे उसकी बैचिंग करी जाती है, कैसे मिक्सिंग की जाती है, मिक्सिंग के बाद जब हमारी कंक्रीट तैयार हो जाती है तो कैसे ट्रांसपोर्ट की जाती है, ये हमने पढ़ लिया था। साथ ही साथ अभी जो इसके पहले जो लेक्चर नंबर फोर्टी वन था उसमें हमने ये देखा था कि कंक्रीट को प्लेस कैसे किया जाता है, राइट। यानी कंक्रीट प्लेस होने के बाद उसको कैसे हम कॉम्पैक्ट करेंगे, कौन-कौन से हमारे मेथड्स होते हैं कॉम्पैक्शन के, तो वो मेथड भी हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। और दोस्तों ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका, क्योंकि कॉम्पैक्शन के लिए जो आपके वाइब्रेटर यूज किए जाते हैं ना, वो क्वेश्चन आपका कई बार पूछा गया है। मतलब कि आपका जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो पूछ लिया जाता है कि कॉम्पैक्शन के लिए कितने तरीके के वाइब्रेटर यूज किए जाते हैं, या आपको किसी एक वाइब्रेटर का नाम दे देगा और फिर आपसे कहेगा कि इसके बारे में लिखिए। तो ये क्वेश्चन आपका यहाँ से एक बन सकता है आपके एग्जाम में, तो इसको आप ध्यान रखें, ठीक है। चलिए, तो Compaction Of Wet Concrete का मतलब क्या है? तो सिर्फ और सिर्फ इसका मतलब ये है दोस्तों कि जब आप कोई भी स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ठीक है, तो उस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए आप क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए आप बीम बना रहे हैं या आप मान लीजिए कॉलम बना रहे हैं, तो सपोज आपका ये फॉर्म वर्क लगा है, आपने इसमें क्या करा, जो आपकी गीली बनी हुई कंक्रीट है वो आपने यहाँ पे प्लेस कर दी, ठीक है। तो कॉम्पैक्शन का सीधा सा मतलब ये है कि जो ये कंक्रीट बनी हुई है हमारी ये, ठीक है, यानी जो ये गीली कंक्रीट है इसके बीच से एयर वॉइड्स को कम करना। कॉम्पैक्शन का मतलब सीधा सीधा ये है, मतलब जो हमारी कंक्रीट है इसके बीच में जो गैप बना हुआ है, ठीक है ना, जो खाली जगह है उसको कम करना ही हमारा कॉम्पैक्शन कहलाएगा। और वो कॉम्पैक्शन हम कैसे कर पाएंगे, वो कॉम्पैक्शन हम कैसे करेंगे दोस्तों, तो कॉम्पैक्शन हम क्या कर सकते हैं, कंक्रीट को कॉम्पैक्ट करके, यानी ऊपर से उसकी कुटाई करके ही कम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो कंक्रीट जो हमारी रहेगी गीली उसको ऊपर से कूटना उसका कॉम्पैक्शन कहलाता है, यानी उसके एयर वाइड्स को कम करना। तो ये इसकी परिभाषा हो जाएगी, आप लिख सकते हैं। हालांकि कॉम्पैक्शन की एग्जाम में आपसे डेफिनेशन कभी भी नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। आपको पर्पस पता होना चाहिए कि हम कॉम्पैक्शन जो है होता है दोस्तों वो कंक्रीट का क्यों करते हैं। तो कॉम्पैक्शन हमारा इसलिए ज़रूरी होता है किसी भी स्ट्रक्चर के लिए कि जो उसमें बने हुए एयर वाइड्स हैं, जो हम गीली कंक्रीट डालते हैं ना दोस्तों, उसमें क्या होता है, बीच में एयर वाइड्स बन जाते हैं, वायु के छोटे छोटे रंध्र बन जाते हैं, जिससे हमारी जो कंक्रीट है वो ज़्यादा घनी नहीं हो पाती, मतलब डेंस नहीं हो पाती, सघन नहीं हो पाती। तो होता इससे क्या है कि जब हमारी कंक्रीट सूखती है तो वो क्या होती है, अच्छी स्ट्रेंथ वाली नहीं मिलती, यानी उससे जो बनी हुई स्ट्रक्चर होगी हमारी, जो स्ट्रक्चर बन करके तैयार होगी हमारी, वो क्या होगी, अंदर से खोखली रहेगी, ठीक है। तो क्या होगा कि वो जल्दी हमारी ब्रेक हो जाएगी, यानी जल्दी वो फेल हो जाएगी। तो हम तो यही चाहेंगे ना कि जो हमारी स्ट्रक्चर है वो अच्छी स्ट्रेंथ की बने। तो वो कब बनेगी, जब हम उसका प्रॉपर तरीके से कॉम्पैक्शन करेंगे, ठीक है। तो ये आपका कॉम्पैक्शन का जो टॉपिक है वो यहाँ पे फिनिश होता है, ठीक है। अब हम दोस्तों यहाँ पे देखते हैं कि जो कॉम्पैक्शन रहेगा वो कितने मेथड से हम लोग करेंगे, ठीक है। आपको अभी मैं थ्योरी बता दूंगा, आप प्लीज़ करके वीडियो में कंटिन्यू बने रहें मैं आपको थ्योरी भी बता दूंगा, तो आप थ्योरी भी अपनी नोट्स में लिख सकते हैं, ठीक है। इस टॉपिक की मैं थ्योरी भी साथ ही साथ लेकर के आया हूँ, ठीक है। चलिए तो अभी फिलहाल बात कर लेते हैं मेथड ऑफ कॉम्पैक्शन की, यानी कि कौन कौन से यहाँ पे कॉम्पैक्शन के मेथड जो है हमारे रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, कॉम्पैक्शन का दोस्तों जो पहला मेथड है हमारा वो है हैंड कॉम्पैक्शन, ठीक है, यानी हम हाथ से कॉम्पैक्शन करेंगे। और दूसरा रहेगा हमारा मैकेनिकली, यानी कि किसी मशीन के थ्रू या किसी इंस्ट्रूमेंट के थ्रू, ठीक है। चलिए तो हैंड कॉम्पैक्शन दोस्तों, या इसको हम टैम्पिंग भी कहते हैं, मतलब हाथों से टैम्प करना, ठीक है, हाथों से किसी चीज़ को कूटना, ठीक है, ये इसका दूसरा नाम है। तो हैंड कॉम्पैक्शन दोस्तों जो हमारा रहता है, इसमें हम सीधा सीधा यहाँ पे रैमर का यूज करते हैं। रैमर आप बोल सकते हैं दोस्तों, जिसको हम दुर्मुट कहते हैं, हिंदी में इसको दुर्मुट कहा जाता है। और ये कुछ इस तरीके का रहता है। चलिए मैं बना करके बताता हूँ आपको, आपने देखा भी होगा, आप लोगों ने इसको देखा भी होगा, कुछ इस तरीके से ये दुर्मुट जो है रहता है, कुछ इस तरीके का ये दुर्मुट रहता है, ठीक है। आपने देखा होगा, मुझे ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से ये कुछ दुर्मुट रहता है, ठीक है। इसमें नीचे जो है लोहे का कुछ वेट लगा रहता है, इस तरीके से सर्कुलर प्लेट होती है जो कि काफ़ी भारी होती है, और ये इसका हैंडल होता है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं इसका हैंडल होता है। तो इसको यहाँ से पकड़ करके नीचे बार बार जो है हमारा कंक्रीट जो रहेगा उस पर हम क्या करेंगे, इम्पैक्ट डालेंगे, यानी उसको कॉम्पैक्ट करेंगे बार बार। तो जो कंक्रीट है वो हमारी क्या हो जाएगी, कॉम्पैक्ट हो जाएगी। अब थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। जो ये दुर्मुट होता है दोस्तों, इसकी जो टोटल हाइट होती है यहाँ से यहाँ तक वो लगभग एक मीटर होती है। कितनी होती है, लगभग एक मीटर। ये छोटा छोटा डेटा है, आपको याद कर लेना है। और जो हम सर्कुलर प्लेट ये लगाते हैं यहाँ पे नीचे, इसका जो एरिया होता है लगभग टेन सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर होता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे जान लेनी है। और साथ ही साथ दोस्तों कभी भी ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मान लीजिए हम किसी कॉलम की ढलाई कर रहे हैं, तो वहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि हमारा जो रैमर है यानी जो हमारा दुर्मुट है वो चले। तो हम क्या करते हैं, जब कॉलम की ढलाई करते हैं तो वहाँ पर हम लोग स्टील रॉड का भी यूज कर लेते हैं, मतलब हम यहाँ पर सीधा सीधा सरिया बोल सकते हैं। जो सरिया रहेगी हमारा स्टील रॉड इसको हम कह सकते हैं, ठीक है, उसका हम यूज़ कर रहे हैं। जैसे ये हमारा कॉलम है तो हम क्या करेंगे, जो सरिया रहेगी हमारी, हमारी बारह एम एम की, सोलह एम एम की, जो भी सरिया आपके पास है उसको आप क्या करेंगे, ऊपर से इसमें बार बार कॉम्पैक्ट करेंगे या अंदर डाल करके बार बार ऊपर नीचे करेंगे, तो क्या होगा, जो इसमें भरी हुई कंक्रीट है इसके कॉलम के अंदर वो क्या हो जाएगी, नीचे सेटल होगी, यानी कि उसका जो अंदर का एयर वाइड्स है वो कम होगा। तो हम ऐसे भी जो है हैंड कॉम्पैक्शन कर सकते हैं। और आपने देखा भी होगा बेसिकली जो छोटे कार्य होते हैं उनमें हम क्या करते हैं दोस्तों, जो हमारा हैंड कॉम्पैक्शन होता है वो हम यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं मैकेनिकली कॉम्पैक्शन की। तो मैकेनिकली कॉम्पैक्शन में दोस्तों हम मेनली जो है वाइब्रेटर का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं दोस्त, वाइब्रेटर का यूज़, ठीक है। तो वाइब्रेटर के बारे में मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो क्योंकि वाइब्रेटर का पूरा पूरा आपका चैप्टर है तो उसको मैं इसी लेक्चर में कवर कराने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले अभी आप लोग इसकी थोड़ी सी थ्योरी लिख लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद जो चारों के चारे वाइब्रेटर हैं आपके वो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों थ्योरी आप सबसे पहले नोट कर लीजिए इसका। चलिए दोस्त, तो दोस्तों जो आज का टॉपिक है उसकी आप थोड़ा सा थ्योरी लिख लीजिए, ठीक है। थ्योरी में सबसे पहले ये कुछ पॉइंट्स मैंने लिख रखे हैं, ठीक है, बिल्कुल शॉर्ट पॉइंट है ये, और आपको इनको डिटेल में लिखना हो तो लिख सकते हैं, वरना यही पॉइंट आप अपनी कॉपी में डायरेक्ट नोट डाउन कर लीजिएगा। तो Compaction Of Wet Concrete में पहला पॉइंट लिखा हुआ है कि कंक्रीट को बनाते समय इसमें जो है वायु प्रवेश कर जाती है, जिससे इसमें रंध यानी वाइट्स बन जाते हैं।
इन्हीं वाइड्स को कम करके कंक्रीट को सघन व सामर्थ्यवान बनाया जा सकता है, ठीक है। यानी कि जो कंक्रीट हम बनाते हैं, जब उसको बनाते हैं ना, तो उसके अंदर क्या होता है दोस्तों, एयर प्रवेश कर जाती है, जिससे उसके अंदर एयर वाइड्स बन जाते हैं, छोटे छोटे गैप बन जाते हैं। तो उन्हीं गैप को हम क्या करेंगे, कम करेंगे, जो कि हमारा कहलाएगा कॉम्पैक्शन। और अगर ये वाइड्स कम हो जाएंगे तो कंक्रीट सघन होगी और उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, ठीक है। फिर लिखा है कि कॉम्पैक्शन से स्टील व कंक्रीट के बीच इंटरलॉकिंग अच्छी होती है। इसका कहने का मतलब ये है, जैसे हम मान लीजिए बीम बना रहे हैं, तो बीम में पहले हमने क्या किया होगा, सरिया डाली होगी, उसका जाल डाला होगा, फिर ऊपर से कंक्रीट डाली होगी, ठीक है ना। तो जब हम कॉम्पैक्शन कर देते हैं तो जो हमारी अंदर स्टील डली हुई है, सरिया डली हुई है, और जो हमारी कंक्रीट है, उनके बीच इंटरलॉकिंग अच्छे से होती है, ठीक है ना। ये यहाँ पे कहने का मतलब है। चलिए इसके बाद बोला है कि एयर वॉइड्स कंक्रीट की सामर्थ्य को कम कर देती है, तो वो मैंने बता ही दिया है, और इसी को हम कम करते हैं। अगर ये कम हो गया तो कंक्रीट की सामर्थ्य हमारी बढ़ जाएगी, ठीक है। इसमें लिखा है कि यदि कंक्रीट में एक परसेंट रंध्र है तो सामर्थ्य पर लगभग पाँच परसेंट तक प्रभाव पड़ता है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों बोला गया है यहाँ पे कि कॉम्पैक्शन तब तक करें जब तक सीमेंट झिल्ली या सीमेंट क्रीम सतह पर ना आ जाए। इसका कहने का मतलब ये है दोस्तों यहाँ पे कि जब आप कॉम्पैक्शन करते हो ना, तो सीमेंट का जो पेस्ट होता है हल्का क्रीम टाइप का, वो ऊपर आने लगता है। लेकिन इतना भी कॉम्पैक्शन नहीं कर देना कि पूरा सीमेंट पेस्ट ऊपर आ जाए, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो फिर उस प्रोसेस को हम कह देंगे सेग्रीगेशन, यानी हमारी कंक्रीट का सेग्रीगेशन हो गया है। तो आपको इतना भी कॉम्पैक्शन यहाँ पे नहीं करना है कि जो आपका दोस्तों सीमेंट पेस्ट है वो ऊपर आ जाए। इस चीज़ को आप विशेष करके ध्यान रखें, ठीक है, समझ रहे हो। तो वही यहाँ पे बोला गया है कि आपको दोस्तों जो कॉम्पैक्शन करना है वो इतना ज़्यादा नहीं कर देना है कि जो क्रीम आपके ऊपर आ रही है वो इतनी ज़्यादा आ जाए कि आपका कह सकते हैं वहाँ पे सेग्रीगेशन हो जाए। क्रीम का कहने का मतलब यहाँ पर यह है सीमेंट पेस्ट, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो वही यहाँ पे कहा गया है। लिखा है कि ज़्यादा कॉम्पैक्शन करने से कंक्रीट का सेग्रीगेशन हो जाता है, तो ये भी आप लिख सकते हो, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैंने कंक्रीट की कुटाई की विधियाँ बताई थी, जिसमें दो मेथड बताए थे आपको, हैंड कॉम्पैक्शन और आपका मैकेनिकली। तो हैंड कॉम्पैक्शन में आप कुछ यहाँ पे पॉइंट लिख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि जो आपका हैंड कॉम्पैक्शन होता है वो हम छोटे कार्यों में यूज़ करते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है हम नींव बना रहे हैं, फर्श बना रहे हैं, या हम स्लैब बना रहे हैं, तो वहाँ पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और जो सकरे कॉलम हो सकते हैं उनमें भी हम इनका यूज़ कर सकते हैं, जैसे बीम कॉलम, इनमें भी हम जो है यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, ये सब आप नोट कर लीजिएगा। और ये छोटा सा फिगर भी मैंने बना रखा है, ये स्टील रॉड भी है, तो इसको भी आप बना सकते हैं, ठीक है। तो बना लीजिए इसको। और चलिए अब कुछ हुई मैकेनिकली कॉम्पैक्शन की है, तो वो भी आप साथ ही साथ नोट कर लीजिए। और फिर जो मैकेनिकली कॉम्पैक्शन के अंदर हमारे वाइब्रेटर आते हैं उनके बारे में हम पढ़ लेते हैं। चलिए अब जो यांत्रिक कुटाई है यानी जो मैकेनिकल कॉम्पैक्शन है उसकी कुछ थ्योरी आप नोट कर लें। तो इसमें बोला है दोस्तों कि जब कंक्रीट के कॉम्पैक्शन हेतु हम किसी यंत्र का प्रयोग करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, यांत्रिक कुटाई कहते हैं, मतलब मैकेनिकली कॉम्पैक्शन कहते हैं। और जो हम यंत्र यूज करते हैं उसको हम कहते हैं वाइब्रेटर। मेनली कॉम्पैक्शन के लिए वाइब्रेटर यूज़ किया जाता है दोस्तों, और ये बहुत ही अधिक मात्रा में यूज़ किया जाता है क्योंकि इससे काम हमारा बहुत अच्छा होता है और बहुत ही ईजिली तरीके से हो जाता है, ठीक है ना। तो ये आपका पहला पॉइंट हो गया। दूसरे में लिखा है कि कंक्रीट के कॉम्पैक्शन के लिए यांत्रिक विधि सबसे अच्छी व अधिक उपयोग की जाने वाली विधि है, ठीक है ना।
आपका जो मैकेनिकल कॉम्पैक्शन है वो, और उसमें हम यूज़ किसका करते हैं, वाइब्रेटर का। अब वाइब्रेटर काम कैसे करता है तो वो इस पॉइंट में आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको लिख सकते हैं। लिखा है दोस्तों कि वाइब्रेटर जो होता है वो कंक्रीट के संपर्क में आकर कंपन उत्पन्न करता है, क्योंकि आपको पता है कि जो वाइब्रेटर है उसका नाम ही वाइब्रेट करना है, ठीक है, क्योंकि उसका काम क्या है, वाइब्रेट करना, तो वो चीज़ों को क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा, ठीक है। और जब चीज़ें वाइब्रेट होगी तो वो क्या होंगी, सेटल डाउन होने की कोशिश करेंगी। जब आप कंक्रीट में क्या करते हो, जब वाइब्रेटर को डालते हो ना तो वो वाइब्रेट होता है, और जब आपका वाइब्रेटर का जो निडल होता है वो वाइब्रेट होता है तो कंक्रीट भी आपकी वाइब्रेट होती है, और जिससे होता क्या है कि जो आपका एग्रीगेट वगैरह है ना वो फिसलता हुआ नीचे सेटल होता है, यानी कि जो उनके बीच में गैप है वो कम होगा। तो वही यहाँ पे बोला है कि वाइब्रेटर कंक्रीट के संपर्क में आकर के जो है कंपन उत्पन्न करते हुए कंक्रीट को गतिशील करके उनके बीच लगने वाला जो घर्षण बल है उसको कम कर देता है, ठीक है। फिर बोला है उनके बीच की दूरी कम कर देता है, जिससे एयर वॉइड्स खत्म हो जाते हैं और जो हमारा यहाँ पे सघनन है वो सॉरी और जो कंक्रीट है वो सघन प्राप्त होती है, ठीक है, यानी कि डेंस प्राप्त होती है, ये बोला गया है। चलिए इसके बाद दोस्तों जो हम मैकेनिकल कॉम्पैक्शन करते हैं तो उसमें हम लोग मेनली कॉम्पैक्ट या जिसको हम वाइब्रेटर कहते हैं उनका यूज़ करते हैं। तो ये चार तरीके के होते हैं, इन्हीं चारों के बारे में आपको पढ़ना है, तो आप इतने हेडिंग यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और दोस्तों जब आप वाइब्रेटर चला रहे हो तो ये भी ध्यान रखिए कि आपको लगभग एक जगह पे कम से कम दो से तीन मिनट तक वाइब्रेटर तो चलाना ही चलाना है, ठीक है। और आपका जो मैकेनिकली कॉम्पैक्शन है उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, तो उन बेनिफिट्स को भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। देखिए मैंने कुछ बेनिफिट्स यहाँ पे ऐड कर रखे हैं, अगर आपसे लिखने के लिए आ गया एग्जाम में कि जो मैकेनिकली कॉम्पैक्शन है वो हमारा हैंड कॉम्पैक्शन की तुलना में क्यों अच्छा है या कैसे अच्छा है, तो आप ये सब पॉइंट्स लिख सकते हैं। तो पहला पॉइंट है कि इसमें देखिए कॉम्पैक्शन जल्दी हो जाता है हमें, ठीक है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। और फिर बोला है कि सख्त प्रकार की कंक्रीट के लिए हम इस आ, जो हमारा मैकेनिकल कॉम्पैक्शन है उसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जब हमारा वाटर सीमेंट रेशियो कम हो, जब वाटर सीमेंट रेशियो कम होगा तो कंक्रीट काफ़ी हार्ड होगी और उसको कॉम्पैक्ट करने में काफ़ी मेहनत लगेगी, तो वहाँ पे वाइब्रेटर हमारा अच्छा काम करता है। और वाइब्रेटर अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो हमारी कंक्रीट बिल्कुल डेंस प्राप्त होगी, ठोस प्राप्त होगी और उसकी स्ट्रेंथ अधिक होगी। आप ये भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जो स्ट्रेंथ होगी वो हमें क्या मिलेगी, बहुत अधिक मिलेगी। फिर बोला है कि कंक्रीट और जो बार्स है उनके बीच इंटरलॉकिंग अच्छी होती है, क्योंकि जब हम हैंड कॉम्पैक्शन करते हैं ना तो केवल ऊपर ऊपर कॉम्पैक्शन होता है, लेकिन वाइब्रेटर वगैरह जब हम चला रहे होते हैं तो वो अंदर तक जा करके जो हमारा कंक्रीट है उसको जो हमारी बार्स डली हुई है स्टील की उनके साथ इंटरलॉकिंग अच्छी करा देता है, ठीक है। और फिर चौथा पॉइंट है कि श्रमिक की ज़रूरत नहीं पड़ती, एक ही लोग बहुत सारी जगह पे कॉम्पैक्शन अकेले कर सकता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका मैकेनिकली कॉम्पैक्शन। अब मैकेनिकली कॉम्पैक्शन में जो मैंने ये आपको चार तरीके के वाइब्रेटर बताए हैं, internal, external, surface and table, इनको आपको समझना है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए तो अब आप हेडिंग लगाएंगे दोस्तों वाइब्रेटर, और ये मैं आपको विद थ्योरी साथ ही साथ समझाऊंगा, ठीक है, अलग से थ्योरी शो नहीं करूंगा, मैं पहले ही आपको थ्योरी शो कर देता हूँ और उसी में समझा देता हूँ, ठीक है। तो आप क्या करिए, इस थ्योरी को भी अपनी कॉपी में जरूर से नोट कर लीजिए। चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं।
तो देख लीजिए दोस्तों, ये आपका हेडिंग मैंने लगा दिया है वाइब्रेटर्स, यानी कि आपका कंपक भी इनको कहा जाता है हिंदी में। तो अब ये होते क्या है, इनके बारे में थोड़ा एक दो लाइन आप लिख देना। देखिए यहाँ पे लिखी भी हुई है कि जो आपका कंपक यानी वाइब्रेटर होता है वो एक आपका यांत्रिक युक्ति है, यानी जो मैकेनिकली चलता है, ठीक है। फिर बोला है जिसकी सहायता से हम क्या करते हैं, डाली गई जो ताज़ी कंक्रीट है, मतलब गीली कंक्रीट या जिसको हम कहें बेड कंक्रीट, उसमें कंपन करके जो उत्पन्न हुए वायुरंध्र है उनको हम कम कर सकते हैं। किसके थ्रू? वाइब्रेटर के थ्रू। फिर बोला है कि ये कंक्रीट में जो उपजे हुए यानी जो बने बने हुए हमारे एयर वाइड्स हैं उनको कम करके कंक्रीट के खोखलेपन को कम करता है और उसकी जो सामर्थ्य है उसको क्या करता है, बढ़ा देता है, ठीक है। ये चीज़ आपको नोट कर लेनी है। वही मैं आपसे बोल रहा हूँ स्टार्टिंग से कि कॉम्पैक्शन का मतलब ही है कि जो अंदर कंक्रीट के एयर वाइड्स बने हुए हैं उनको कम करके उसकी जो डेंसनेस है उसको बढ़ाना और साथ ही साथ उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना, ये हमारा मेनली जो है कॉम्पैक्शन का काम होता है, ठीक है। तो अब जो हम वाइब्रेटर यूज़ में लेते हैं वो हमारे चार तरीके के होते हैं, एक है इंटरनल, फिर एक्सटर्नल, सरफेस एंड टेबल। तो जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला है वो है आपका इंटरनल वाइब्रेटर, ठीक है। और फिर अलग अलग कंडीशन के हिसाब से वाइब्रेटर को डिजाइन किया गया है, ठीक है। जब हमारा इंटरनल काम ना करे तो हम एक्सटर्नल का यूज़ करेंगे, जब एक्सटर्नल यूज़ हमारा काम ना करे तो फिर हम सरफेस का यूज़ करेंगे, और जब सरफेस काम ना करे तो हम टेबल वाइब्रेटर का यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले आपको हेडिंग लगा लेनी है इंटरनल वाइब्रेटर क्या होता है, ठीक है। चलिए, तो इंटरनल वाइब्रेटर दोस्तों आप कुछ इस तरीके से पहले यहाँ इसका फिगर देख लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके से ये वाइब्रेटर होता है, आपने देखा होगा। ये इसका पावर पॉइंट है, मतलब जहाँ से इसको पावर मिलेगी, यानी जहाँ से इसमें वाइब्रेशन क्रिएट किया जाएगा, ठीक है। और इस तरीके से आप देख सकते हैं दोस्तों, ये एक पाइप है और आगे आप देखेंगे तो ये आपको निडल दिख जाएगी, इसमें ये शाफ्ट है, जो आप देख रहे हैं ये क्या होती है, शाफ्ट होती है। और शाफ्ट से आगे सिरे पे एक निडल जुड़ी होती है जो कि आपकी वाइब्रेट करती है और जिसको हम कंक्रीट में डिप करते हैं। किसमें? जो हमारी बनी हुई गीली कंक्रीट होती है उसमें हम इसी निडल को डिप करते हैं, ठीक है। और यही वाइब्रेट होकर के जो कंक्रीट है उसका कॉम्पैक्शन करती है, ठीक है। और ये वाइब्रेटर चलाने के लिए दोस्तों हम जो है इलेक्ट्रिसिटी का भी यूज़ कर सकते हैं, पेट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर हमारा एयर कंप्रेसर है यानी एयर के थ्रू चल रहा है तब भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। यानी ये तीन चीज़ों में से किसी से भी ऑपरेट हो सकता है। चलिए, अब इस वाइब्रेटर से रिलेटेड कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हो। पहले तो इसका नाम है इंटरनल, यानी ये कंक्रीट के अंदर जा करके काम करेगा, ठीक है। इसका नाम का मतलब यही है। तो लिखा हुआ है कि ये जो है कंक्रीट के अंदर घुसा करके प्रयोग किया जाता है, मतलब जैसे हम कॉलम बना रहे हैं तो कॉलम में जो हमने कंक्रीट फिल कर रखी है उसके अंदर क्या करेंगे, इस वाइब्रेटर की जो निडल है उसको अंदर डालेंगे और फिर इसको चला देंगे, और वैसे भी ये चलता रहता है तो ये क्या करेगा, कॉम्पैक्शन करता रहेगा, ठीक है। और जो ये निडल वाइब्रेटर है दोस्तों, इसको हम निडल या पॉकर या फिर इमर्सन के नाम से भी जानते हैं, मतलब इसी वाइब्रेटर के दो से तीन नाम और हैं, तो आप इनको नोट कर सकते हैं। फिर आगे लिखा है कि इसमें मोटर, हॉर्स पाइप, धातु पाइप ये आदि भाग होते हैं, तो मैंने वो दिखा दिया आपको नीचे, ठीक है। इसके बाद जो निडल हम यूज़ करते हैं तो उसका आपको डायमीटर दिया है, जैसे कि यहाँ दिया है बीस एम एम से पचहत्तर एम एम भी हो सकता है, और, और भी बहुत सारे आपके जो हैं इनकी डाया दिए हैं, देखिए जैसे यहाँ दिया है निडल का जो डायमीटर है वो कितना, बीस से पच्चीस, और उसकी जो लेंथ है निडल की, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक वो क्या दी है आपकी पच्चीस से नब्बे सेंटीमीटर, तो वो भी आपको यहाँ पे लिख लेनी है। मैंने यहाँ शो नहीं करी है, लेकिन आप यहाँ से दिखा सकते हैं कि निडल की लंबाई कितनी है और डाया कितना, तो ये वही चीज़ बोली थी इस पॉइंट में, ठीक है। फिर बोला है कि दो जगहों की दूरी आपको 600 सौ mm रखनी है, मतलब आप जब वाइब्रेटर चला रहे हैं तो आपको ऐसा नहीं करना है कि बहुत पास पास वाइब्रेटर चलाना है। मान लीजिए आप किसी स्लैब में वाइब्रेटर चला रहे हैं तो आपको जो हाँ एक जगह आपने वाइब्रेटर चला दिया तो उसके चारों ओर आपको लगभग 600 सौ mm की दूसरी दूरी पे जो है वाइब्रेटर चलाना है, क्योंकि अगर आप बहुत पास पास चलाएंगे ना तो फिर सेग्रीगेशन की समस्या हो जाएगी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये भी ध्यान देना है कि आपको एट टू टाइम वाइब्रेटर जो है वहाँ पर चलाना है, ठीक है। आगे दोस्तों देखिए, आगे देखिए, आगे बोला है दोस्तों आपका वो रीज़न लिखा है, इसको आप लिखें तो आ, लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। लिखा है कि वाइब्रेटर जो है ज़्यादा चलाने से जो है हमारा फाइन एग्रीगेट ऊपर आ जाता है और जो कोज एग्रीगेट है वो नीचे बैठ जाता है, मतलब सेग्रीगेशन हो जाता है, ठीक है। तो इस पॉइंट का मतलब भी आप लिख सकते हो, ठीक है। चलिए आगे लिखा कि एक जगह हमें कम से कम पाँच से पंद्रह सेकंड तक वाइब्रेटर चलाना चाहिए, ठीक है, इसको आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। और मैंने अभी जस्ट थोड़े देर शायद पहले आपको कुछ टाइमिंग ज़्यादा बता दी थी, तो वो बाई मिस्टेक हो गई है दोस्तों, आप इसको करेक्ट कर लीजिए, ठीक है। आपको एक जगह जो वाइब्रेटर चलाना है वो पाँच से पंद्रह सेकंड तक ही चलाना है, ठीक है। इससे ज़्यादा चलाएंगे तो सेग्रीगेशन हो जाएगा, ठीक है। तो जो पीछे मैंने टाइमिंग बताई है उसको I hope आप करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। वो बाई मिस्टेक में मेरे से निकल गया, शायद मुझे सेकंड बोलना चाहिए था और मैंने शायद वहाँ मिनट बोल दिया, ठीक है। तो आप उसको जो है सेकंड में कर लीजिएगा। चलिए, तो ये था दोस्तों आपका इंटरनल वाइब्रेटर, तो आपको I hope ये समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों जो हमारा एक्सटर्नल वाइब्रेटर होता है ये क्या होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी छूट रही थी यहाँ पे, तो आप साथ ही साथ ये भी नोट कर लें। देखिए मैंने अभी आपको दोस्तों इंटरनल वाइब्रेटर की जो निडल होती है उसकी डाया बताए थे, 20 से 25 तक मैंने आपको, सॉरी 20 से 75 एम तक मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो ये इतना लंबा, इतना लंबा दोस्तों जो वेरिएशन है आपका 20 एम से पच्चीस एम, पचहत्तर एम तक का, वो कैसे है, तो थोड़ा सा इसको देखिए। आपका दोस्तों जो पच्चीस से पैंतीस एम तक का जो डाया का जो आपका निडल रहता है वो आप स्लैब में यूज़ करते हैं, मतलब इस डाई का जो आपका निडल रहेगा वाइब्रेटर में वो आप स्लैब के लिए यूज़ करेंगे, मतलब स्लैब का अगर आपको compaction करना है तो। और 40 से जो 60 होता है उसको आप बीम और कॉलम में यूज़ में लेंगे, और जो 75 का है या उससे कम है तो वो आप कहाँ पे फुटिंग में, और जो प्री कॉस्ट सेक्शन होंगे उनमें आप इसका यूज़ करेंगे। ये आपको बहुत अच्छे से याद कर लेनी है, ठीक है, कोई भी आपसे पूछ सकता है। चलिए आगे लिखा है कि इंटरनल वाइब्रेटर एक अच्छा वाइब्रेटर है जो सबसे ज़्यादा यूज़ आपका किया जाता है, तो वो भी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। और जो ये वाइब्रेट करता है वो आपका तीन हज़ार से पाँच हज़ार बार जो है क्या करता है, एक मिनट में वाइब्रेट कर सकता है, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं एक्सटर्नल वाइब्रेटर की। तो दोस्तों एक्सटर्नल वाइब्रेटर में आपको ध्यान ये रखना है कि देखिए ये आपका जो यूज़ इसका रहेगा वो आपका, जैसे आपने देखा अभी इंटरनल वाइब्रेटर, ठीक है, तो उससे बहुत डिफरेंट है। मतलब इसको हम क्या करेंगे, जो हमारी कंक्रीट रहेगी उसके अंदर प्लेस नहीं करेंगे, मतलब उसके अंदर डिप नहीं करेंगे ना उसके अंदर डुबाएंगे। हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, जो हमारा स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है। जैसे हम मान लीजिए बना रहे हैं कॉलम, ठीक है, और कॉलम हमारा बहुत लंबा हो गया, बहुत गहरा हो गया। तो अब हम देखिए जो हमारा निडल वाइब्रेटर है वहाँ पे कितनी गहराई तक डाल पा रहे हैं, ठीक है, और अब ज़्यादा गहराई पर तो डाल नहीं पाएंगे, तो हम क्या करते हैं इसी एक्सटर्नल वाइब्रेटर का यूज़ करते हैं। इसको हम करते हैं कि यहाँ जो हमारा फॉर्म वर्क है उसकी बाहर पे चिपका देते हैं इसको। तो ये करता क्या है कि पूरी स्ट्रक्चर जो बन रही है, जैसे कॉलम बन रहा है, उस पूरे में वाइब्रेशन उत्पन्न करता है। तो फिर क्या होता है कि पूरे कॉलम में जो भरी हुई कंक्रीट है वो क्या होती है, कॉम्पैक्ट होती है। यानी कि इस वाइब्रेटर को हम कंक्रीट में नहीं डालते, ठीक है, इसको हम क्या करते हैं, जो हमारा फॉर्म वर्क जो शटरिंग हमने लगा रखी है उस पर बाहर से इसको चिपका देते हैं, और फिर ये क्या करता है, उसी फॉर्म वर्क में वाइब्रेशन उत्पन्न करते हैं, जिससे हमारा अंदर भरी हुई जो कंक्रीट है वो वाइब्रेट होती है। तो आपका इसी में ये पॉइंट लिखे हुए हैं, आप इनको यहाँ पर लिख सकते हैं। लिखा है कि एक्सटर्नल वाइब्रेटर को हम लोग लगाए गए फॉर्म वर्क और शटरिंग के ऊपर लगा करके जो है यूज़ करते हैं, और ये वहाँ पे वाइब्रेट करता है, जिससे कंक्रीट हमारी वाइब्रेशन के थ्रू क्या होती है, कॉम्पैक्ट हो जाती है। लिखा है आगे, जब पतले व गहरे कंक्रीट अवयव जैसे स्तंभ, गहरी धरन, पतली दीवारों का कंपन कराना हो, तब हम इसी का उपयोग करते हैं, ठीक है। फिर आगे लिखा है कि एक से दो मिनट तक कंपन, कंपक को चलाते हैं, मतलब सरफेस वाइब्रेटर का जो टाइमिंग है थोड़ा सा ज़्यादा है, एक से दो मिनट है, ठीक है, ओके। और जो हमें वाइब्रेटर लगाने हैं दोस्तों, ठीक है, फॉर्म वर्क के ऊपर, वो लगभग एक मीटर की दूरी पर लगाना, बहुत पास पास नहीं लगाना है, ठीक है, ठीक है, ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखें। फिर लिखा है कि 50 सेंटीमीटर से मोटे अवयवों के लिए दोनों फलकों पर लगाकर हमें वाइब्रेट करना चाहिए। मतलब जैसे अगर हम मान लीजिए कोई दीवार बना रहे हैं और उसकी ये थिकनेस 50 सेंटीमीटर से कम है, तब तो हम एक ही साइड लगा देंगे, लेकिन अगर ये 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो हम इस साइड भी वाइब्रेटर लगाएंगे और इस साइड भी वाइब्रेटर लगाएंगे। यहाँ पे कहने का मतलब ये है, ठीक है। चलिए आगे लिखा है सरफेस वाइब्रेटर। तो सरफेस वाइब्रेटर ये है कि जो हमारे बड़े बड़े सरफेस हैं, जैसे रोड का कॉम्पैक्शन करना है, बड़ी स्लैब का कॉम्पैक्शन करना है, और गाँव में जो आपने रोड से देखे होंगे सीसी रोड, आरसीसी रोड, उनका कॉम्पैक्शन करना है, तो वहाँ पे हम सरफेस वाइब्रेटर का यूज करते हैं, ठीक है। तो उससे भी रिलेटेड यहाँ पे बहुत सारी थ्योरी लिखी हुई है। लिखा है कि इसका, इसको कंक्रीट सतह के ऊपर रख करके कंपन किया जाता है, ठीक है। फिर लिखा है कि इसमें वाइब्रेटर को जो है पट्टी के ऊपर फिट, एक पट्टी होती है दोस्तों, उसके ऊपर इसको फिट किया जाता है वाइब्रेटर को, जिससे ये वाइब्रेट होता है और पूरी पट्टी वाइब्रेट होती रहती है, जिससे जो नीचे कंक्रीट रहेगी आपकी वो वाइब्रेट हो जाएगी, ठीक है, यानी कॉम्पैक्ट हो जाएगी। लिखा है कि इसमें जो लगे हुए हैंडल होते हैं उनकी सहायता से इसको हम आगे पीछे खिसकाते रहते हैं। आप देखिए यहाँ पे मैंने एक फिगर भी बना रखा है, बहुत ही गंदा सा फिगर है। इस फिगर को आप देखेंगे तो आपका दोस्तों थोड़ा सा और भी अच्छे से इसको आप समझ पाएंगे। देखिए कुछ इस तरीके से रहता है। ये देखिए आपका यहाँ पे ये प्लेट लगी हुई है, इसके ऊपर ये वाइब्रेटर आपका फिट है, और फिर क्या होगा, जब ये आपका वाइब्रेट करेगा तो ये जो प्लेट है दोस्तों वो भी वाइब्रेट होगी, ठीक है। देखिए तो ये आपका वाइब्रेटर था, मैं बता रहा था इसके बारे में, और ये इसमें ये नीचे प्लेट लगी हुई है आपकी, ठीक है, और ये ऊपर पूरा वाइब्रेटर का सेटअप है, और ये आपके हैंडल है। जैसे ही इस जगह वाइब्रेटर चल जाएगा आप इसको आगे मूव करा देंगे और फिर ये वहाँ पे वाइब्रेट करेगा, कुछ इस तरीके से ये चलता रहता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा I hope. और कुछ और पॉइंट्स बचे हुए थे तो आप उनको भी नोट कर लें। जैसे कि लिखा हुआ है कि ये जो वाइब्रेटर है वो 15 से 20 सेंटीमीटर मोटी कंक्रीट की सतह को सतह के लिए इफेक्टिव है, मतलब उसके लिए इसका यूज़ किया जाना चाहिए। तो जो हमारी देखिए जैसे रोड बनते हैं तो वो इतनी मोटाई में बन, बनते ही बनते हैं, हम स्लैब भी इतनी मोटाई में डालते हैं लगभग बारह एम बारह सेंटीमीटर के करीब। तो आप क्या कर सकते हैं, उसका भी कॉम्पैक्शन इससे कर सकते हैं। फिर आगे बोला है कि इसका उपयोग कहाँ, देखिए उपयोग भी लिख दिए, सड़कों में, फर्शों में, स्लैब में, नहर का आस्तरण, ठीक है, प्लेटफॉर्म वगैरह बन रहे हैं हमारे, ठीक है, जैसे हमारा रेलवे स्टेशन वगैरह, वहाँ पे अगर कॉम्पैक्शन करना है तो हम इसी का यूज़ करेंगे। तो ये होता है सरफेस वाइब्रेटर, समझ में आ गया होगा। चलिए अब दोस्तों हमारा जो अगला वाइब्रेटर है वो क्या है, तो अगला वाइब्रेटर है दोस्तों हमारा टेबल वाइब्रेटर। तो ये कुछ इस तरीके से दिखता है। देखिए इसके लिए भी मैं एक फिगर बनाने की मैंने कोशिश करी है, आप इसको देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से दिखता है। इसमें इस तरीके से ये टेबल है। आप क्या करेंगे, जो भी आप प्री कॉस्ट यहाँ पे सेक्शन तैयार करना चाह रहे हैं, ठीक है, जो प्री कॉस्ट चीज़ें आपकी आपने देखी होंगी जो पहले से बन करके आ जाती हैं, तो उनको अगर हमें वाइब्रेट करना है तो वहाँ पे हम ना निडल वाइब्रेटर का यूज़ करेंगे ना सरफेस का, वहाँ पे हम इसी वाइब्रेटर का यूज़ करेंगे और इस पर रख करके उसको वाइब्रेट करेंगे। यहाँ पे स्प्रिंग्स लगी होती है, इनके थ्रू ये आपका वाइब्रेट होता रहता है, ठीक है। और यहाँ पे नीचे सेटअप भी इस तरीके से तैयार किया जाता है कि ये पूरी स्प्रिंग्स हिलें, जिससे ये टेबल पूरी वाइब्रेट हो और आपका जो सेक्शन आप तैयार कर रहे हैं कॉन्क्रीट का वो भी आपका जो है वाइब्रेट हो। तो इससे रिलेटेड थ्योरी यहाँ पे लिखी हुई है, आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। और मैं ये वीडियो यहीं पे आपका दोस्तों पॉज करता हूँ, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा ये मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर पसंद आए तो मुझे आप फॉलो भी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you and thanks for watching.